विश्वजीत के नाम से, विश्वजीत फेक विश्वजीत, बेटा अगर आप Power Electronics के क्वेश्चन रिवाइज करना चाहते हो तो आप क्या करो कि सिर्फ वो क्वेश्चंस रिवाइज करो जो अब तक आपने लगाए हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, सिर्फ उतना रिवाइज कर लो। और Power Electronics का बेटा फॉर्मूला सेशन इसी चैनल पे सर्च कर लेना। A buck converter is operating in steady state continuous conduction mode with a duty ratio of 60%. If the inductor current has a DC component of 5 ampere, peak to peak ripple of 1.5, what is the RMS value of switch current? ये अमन जो है न्यू एजुकेटर पे ही टिका हुआ है। बताओ, मैं देख रहा हूं सुबह से ये बंदा ना एक ही सवाल में उलझा है। बेटा मुझे भी तभी मालूम चलेगा कौन आ रहा है जब Unacademy वाले बताएंगे, है ना। तो मैं आप लोगों को भी बता दूंगा उस दिन। अभी मेरी बात नहीं हुई है सर से जो आने वाले हैं। चलो भाई, अब देखो मैंने तो बोला नहीं है यार। अच्छा कल से लगे हो बेटा, मैंने तो किसी का नाम लिया नहीं है, तुम ही लोग गेस कर रहे हो। क्यों नहीं सेशन पे फोकस कर लेते हो? चलो जल्दी से बताएंगे। 3.887। देखो यहां पे क्या होता है ना, ये अगर हम इंडक्टर करंट वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाएं यार, तो देखो कैसा होता है। एक ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, डीसी कंपोनेंट जो बोला है 5 एम्पियर। अब इसके ऊपर ना रिपल होती है कुछ इस टाइप से, और ये रिपल कितनी है पीक टू पीक 1.5, यानी ये कितना है 0.75। तो हम क्या करते हैं ना, सबसे पहले इंडक्टर का आरएमएस करंट निकाल लेते हैं। कैसे? Root over DC square plus AC RMS peak by root three का स्क्वायर। ठीक है, एसी यानी ट्रायंगल है, एसी यानी ट्रायंगल है बेटा, ट्रायंगल पे आपका क्या होगा पीक बाय रूट थ्री 5.0187। ठीक है, ये बन गया। अब यहां पे आपसे पूछा है स्विच का आरएमएस करंट 5.0187 3.887, बहुत बढ़िया, समझ आया? तो इंडक्टर का आरएमएस करंट, इंडक्टर का आरएमएस करंट कैसे आता है? एवरेज वैल्यू और उसकी रिपल के हिसाब से। चलो क्लियर हुआ। अगला देखें, A diode whose internal resistance is 20 ohm is to supply power to a 1000 ohm load from a 230 volt supply. Peak load current and the DC diode voltage. Aditya बेटा जब यहां पे रिपल दे रखा है ना तो रिपल को आप यूज कर लो, रिपल को आप यूज कर लो। अगर रिपल नहीं निकाल सकते तो फिर आपको मजबूरन आई नॉट को कांस्टेंट, I L को कांस्टेंट मान के चलना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर रिपल दे ही रखा है तो निकाल लो, बेस्ट है ना, एग्जैक्ट आ जाएगा आंसर यार। Unacademy पे एजुकेटर बनना हो तो क्या करना पड़ेगा यार? ये देखो, या तो प्रायर टीचिंग एक्सपीरियंस हो अमन, या फिर बेटा आपका कोई रैंक हो। अगर आप रैंक लाते हो या फिर अगर आपका प्रायर टीचिंग एक्सपीरियंस है तो, तो डायरेक्टली आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा Unacademy चलाता है फीनिक्स प्रोग्राम, जिसके बारे में मैंने आपको च-, यहाँ पे बताया था यूट्यूब चैनल पे। वहां पे हम लोग बिल्कुल फ्रेश एजुकेटर्स को पिक करते हैं जिन्होंने कभी पढ़ाया नहीं है, बट वो पढ़ाने की इच्छा रखते हैं और अच्छा पढ़ाते हैं। तो अभी उसका एक बैच तो हमने सिलेक्ट किया था 100 टीचर्स का। जैसे ही अगला बैच, अगले बैच की बात आएगी फिर हम आप लोगों को इन्फॉर्म करेंगे। और आप में से जो भी बच्चे टीचिंग करियर बनाना चाहते हो तो बिल्कुल Unacademy के साथ स्टार्ट कर सकते हो, भले ही आपने पहले कभी टीचिंग ना की हो, ठीक है। चलो कम ऑन, डायोड का इंटरनल रेजिस्टेंस दे रखा है यार, पीक लोड करंट की बात कर रहा है और आपसे पूछ रहा है DC diode voltage. DC diode voltage का मतलब डायोड का एवरेज वोल्टेज। चलो भाई यार, ऐसा तो नहीं कि gate में रैंक लाना जरूरी है। अगर आपके अंदर नॉलेज है और आपका टीचिंग स्टाइल अच्छा है तो डेफिनेटली आपको एक तरह से मौका तो, आ, मिल सकता है Unacademy पे। चलो भाई फटाफट करेंगे। अमन बेटा एक बात बताओ यार, तुम मेरे से ये कह रहे हो मैं रिप्लाई क्यों नहीं करता हूं, मेरे बारे में जो कोई कुछ भी बोलता है, एक सिंपल सी चीज है यार, इंसान कैसा भी हो, ठीक है, जिनके बारे में आप बात कर रहे हो, चाहे इंसान कैसे भी हो, एक अच्छे टीचर हैं, है ना, एक अच्छे टीचर हैं, सिंपल सी बात है। अगर अच्छे टीचर हैं मेरे भाई तो that I respect him whatever he is doing for the student community. बच्चों की मदद कर रहे हैं, बिल्कुल उस चीज़ की मैं रिस्पेक्ट करता हूं। हम भी बच्चों की मदद कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, तो लगे रहना चाहिए यार। इसी तरीके से देश आगे बढ़ेगा, ठीक है। बाकी मेरे बारे में कौन क्या बोलता है यार, इससे क्या फर्क पड़ता है। आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दो, क्यों ये सब कंट्रोवर्सी कुरेदते रहते हो। चलो भाई अब देखो, डायोड की वोल्टेज ना कुछ ऐसी बनेगी। सर ये कैसे बनाया? अब देखो क्या होगा, अगर ये बेटा वीएस है तो करंट कैसा बनेगा लोड का, करंट कुछ ऐसा बनेगा ना। अब ये जो करंट की मैक्सिमम वैल्यू है डायोड फॉरवर्ड बायस में, डायोड फॉरवर्ड बायस में 20 ओम, 20 ओम का रेजिस्टेंस ऑफर करता है। तो बेटा यहां पे क्या है, 20 I am, 20 I am, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या होगा यार, peak load current, peak load current कितना होगा यार। जो आप मुझसे पूछ रहे हो कि जो वो बोलते हैं वो सच है या नहीं है, मेरे हिसाब से साकेत सर और सौरभ सर का वीडियो देख के समझ आ ही गया होगा। मुझे तो शायद इस पे कमेंट करने की जरूरत भी नहीं होनी चाहिए, क्यों भाई बताओ, है कि नहीं है? बाकी यार तुम लोगों को क्या होगा बताओ। चलो एक सिंपल सी बात करें यार, अगर मेरे कुछ कह देने से या मेरे रिप्लाई कर देने से तुम्हारी रैंक आती हो तो मैं तुरंत रिप्लाई करने के लिए तैयार हूं। आएगी तुम लोगों की रैंक? बताओ यार, तुम लोगों की रैंक आ सकती है क्या इससे? अब देखो एवरेज मैं कैसे निकालता हूं यार, एरिया मैं ना एरिया डायरेक्टली लिख लेता हूं साइन के एक लूप का, two times the maximum value, two times the maximum value. Negative वाली लूप का नेगेटिव आ जाएगा, पॉजिटिव वाली का पॉजिटिव आ जाएगा। अरे डायोड फीड कर रहा है बेटा, हाफ वेव रेक्टिफायर ही तो हुआ, और क्या हुआ? अगर आपसे ये कह दिया एक डायोड है जो कि करंट सप्लाई कर रहा है, एक सिंगल डायोड क्या होगा, हाफ वेव रेक्टिफायर नहीं होगा, तुम्हें नहीं लगता?
ये आ गया ए और सी, ए एंड सी। चलो चलो ये क्लियर हुआ। अरे भाई हमारा रिमोट कहाँ गया? अच्छा पॉकेट में चला गया। चलो भाई चलें आगे। अगला देखें एमसीक्यू है, the input to a buck boost converter is 8 ampere, output power is 120 watt at 10 volt. Assuming that the circuit is operating in continuous conduction mode with negligible ripple, the peak voltage and the peak current rating of the switch. 20 IM, Ravada Bhargav, बेटा वहां पे 20 जो है डायोड का रेजिस्टेंस गिवन है। अब डायोड में से जब करंट पास होगा तो आपका क्या आएगा? अगर आईएम करंट पास हो रहा है और उसका रेजिस्टेंस 20 है तो उसके अक्रॉस वोल्टेज कितना बना? 20 आईएम। मैंने सिर्फ क्या बोला है, ऑन होते टाइम करंट जो फ्लो करेगा, करंट जो फ्लो करेगा उससे आईआर के अनुसार वोल्टेज आ जाएगा। अमन मेरे भाई तुम्हारी बात बिल्कुल जायज है कि स्टैंड लेना जरूरी है, लेकिन मेरे स्टैंड लेने से तुमको क्या फायदा सिवाय इसके कि तुम लोगों को मसाला मिलता रहे, बताओ। और यार ऑनेस्टली मैं बताऊं ना, ऑनेस्टली मैं बताऊं कि मैं ये नहीं चाहता मेरे सेशन में कोई ऐसा बच्चा आए जो कि सिर्फ मसाले के लिए इधर से उधर घूम रहा है, ठीक है यार। अगर पढ़ना है तो बिल्कुल मेरे सेशन में आओ, और अगर इस कंट्रोवर्सी के लिए आ रहे हो तो फिर बेटा आप गलत चैनल पे हो, जहां से कंट्रोवर्सी क्रिएट होती है, जहां से रन की जाती है, आप वहां बैठो, वहां ये सवाल करो। एक बार सवाल करोगे तुरंत इमीडिएट जवाब मिलेगा, है ना। मेरे से एक क्वेश्चन करोगे यार, मैं तो आपको जवाब दूंगा नहीं, ना मैं इस पे कुछ रिवर्ट करने वाला, ना मैं इसका कुछ रिप्लाई करने वाला, ठीक है। जिसको जो कहना है बेटा, India is a democratic country, they can say anything that they want to, ठीक है। बाकी आप लोगों की इच्छा है यार, अगर आप लोग कंट्रोवर्सी क्रिएट करना चाहते हो। चलो भाई जल्दी से बताएं, चलो भाई जल्दी से बताएंगे यार। Peak voltage and the peak, peak voltage and the peak current rating of the switch are.
I have end exam EMD, ये ईएमडी कौन सा सब्जेक्ट है यार? बी आ रहा है, देखें input to a buck boost converter. तो देखो यार आई नॉट आप निकाल सकते हो ना, पावर बाय वोल्टेज, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा कि अगर हम I S की बात करें तो वो D one minus D I naught होगा। ये किससे निकाला है हमने? पावर कंजर्वेशन से, ठीक है भाई। अब I S है एट एम्पियर, तो twelve D eight minus eight D point four, ठीक है। The peak voltage across the switch, अब देखो किस टाइप से होता है यार आपका बक बूस्ट कन्वर्टर। यहां पे ना इंडक्टर बीच में लगता है इस टाइप से। अब स्विच के अक्रॉस पीक वोल्टेज क्या होगी यार, जब स्विच ऑफ होगा तो वी स्विच क्या होगा, सप्लाई माइनस वी नॉट। अब लेकिन यहां ना वी नॉट उल्टी पोलैरिटी का होता है, इसलिए माइनस वी नॉट। अब सप्लाई वोल्टेज कितनी होगी यार, यहां पे आप सप्लाई वोल्टेज भी निकाल सकते हो, V naught one minus D by D, V naught है टेन, पंद्रह वोल्ट, पंद्रह और दस पच्चीस, ये आ गया। अब peak current of the switch, peak current of the switch, अब इसके लिए बेटा मुझे I L average निकालना पड़ेगा। अब I L average और रिपल इन इंडक्टर करंट तो इग्नोर करने बोला है, negligible ripple in inductor current. तो पीक करंट स्विच से कितना होगा, सोर्स वाला ही होगा, यानी एट एम्पियर, ठीक है। पीक करंट रेटिंग यार ये एट वोल्ट होगा क्या, यहां पे 8 एम्पियर ही होना चाहिए फिर तो, तो नन ऑफ दीज आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि या तो 8 वोल्ट होना चाहिए था क्वेश्चन में ना, तो बात अलग हो जाती, 8 वोल्ट पे आंसर अलग हो जाता। स्विच से जो करंट आएगा वही तो स्विच का भी करंट होगा यार, जो स्विच से करंट आएगा। अरे रिपल तो नेग्लिजिबल बोला है ना मेरे भाई, नेग्लिजिबल रिपल बोला है ना राहुल, बात आपकी सही है। I L plus delta I L by two होता, 20 सही है। कैसे यार, आपने I L निकाला है क्या? अच्छा ये तो स्विच का एवरेज करंट है, सॉरी सही बात है, हमसे पीक करंट की बात की गई है, तो 12 बाई, हाँ सही है, तो I L आएगा, सही बात है, answer will be C. Sorry मैंने यहां पे जो है ना स्विच का एवरेज करंट ले लिया, मैंने ये नहीं सोचा कि स्विच का जो करंट है वो क्या है, वो I L है लेकिन 0 से dt तक है, तो हमें पीक करंट पूछा गया था, तो हमें I L लेने की जरूरत है, तो आंसर विल बी 20, ठीक है।
It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer.
A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other.
Where you put your knowledge to test.
And battle it out with the best.
To bring out the best in you.
Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GATE till date, with the best of the questions by best educators.
With detailed video solutions from top educators right after each contest.
Combat live with peers to get real-time rankings and win big.
Participate in every contest to improve your ratings.
Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now.